हेलो फ्रेंस वेलकम टू माई चैनल दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डाइरिया में इस्तमाल होने वाले सभी दवायों के बारे में साथ में जानेंगे कि क्या कारण है कि ब्यक्ति में डाइरिया हो जाता है उसके क्या सिम्टम्स देखने को मिलता है लक्षन देखने को मिलता है और उन दवाओ का नाम भी जानेंगे उसके ब्रांस नेम जानेंगे और साथ में जानेंगे उसके डोज के बारे में तो इस वीड साइडिफ Extra की प्रालम हो सकते हैं , जैसके ऑखकर नमेर्य नाविक हो सकती हैक। एंटिवाइटिक मेडिसीन जो है ड्रग जो है साइड इफेक्ट कर देता है उसके कारण भी डाइरिया की प्राब्लम देखने को मिल सकता है या अत्यादिक मसाले या चिकनाई युक्त भोजन करने से या ओबर इटिंग के वज़स से भी हो सकता है यानि पाचन सकती से ज़्यादा अगर खा लेते हैं तो भी डाइरिया की प्राब्लम हो सकता है इसके अलावा डाइजेस्टिव प्राब्लम हो किसी व्यक्ति को डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेट कोई बिमारी हो उनमें भी डाइरिया की प्राब्लम देखने को मिल सकत अब बात करें इसमें क्या लक्षन देखने को मिलता है क्या सिम्टम्स देखने को मिलता है तो देखिए सबसे पहला तो पेसेंट को बार बार पतले दस्त आते हैं कभी-कभी दस्त के सांथ ब्लड और म्यूकस भी आता है पेट में भारीपन और गुरगुराहट भी रहती है पेट में दर्द मरोड भी बना रहता है और किसी किसी ब्यक्ति में नोजियाबू मीटिंग की भी सिकायत होती है एक्यूट डाइरिया में जो है ब्यक्ति में डिहाइडरेशन की प्राब्लम हो जाता है जिसके कारण ब्यक्ति को ठकान रहता है अत्याधिक प्यास लगती है वजन घट जाता है कमजोरी जैसा महसूस होता है और ब्लड प्रेशर भी लो हो जाता है तो ये कुछ सिम्टम्स देखने को मिलता है यदि किसी ब्यक्ति को डाइरिया की प्राबलम हो जाता है तो अब बात करें वो कौन-कौन सी दवाईया है जि क्षोड़ी जाता है तो इसमें चorezer को देखके डाइय्या है डायरिया के अलग-अलग कंडिशन में अलग-अलग दवाईया दी जाती है वह डॉक्तर यह है सबसे परकर जो है और आपकी अगर के ब्रांड की बात करें कि कौन-कौन से व्रांड से तो इसमें आपको लोमोफेन प्लस टेबलेट आ जाएगा लोपा माइड टेबलेट आ जाएगा रो इमोडियम कैपसूल आ जाएगा तो यह कुछ इसके जिसके अंदर यहीं लोपेरम आपको मिल जाएगा अगर इसके डोज की बात करें तो यहीं प्रशंथुल या जाएँ दीन त्यौस्टे होने जाएंग सब्काव्य किते प्रशुतु केश, जो भूए Cand करें दूसरी बात करें तो वह है रेसके डोट्रील दवा जिसका अगर ब्रांच की बात करें तो है रेडोटिल कैपसूल हो गया रेडोट कैपसूल हो गया या एनफ कैपसूल या एडी कैपसूल यह कुछ जो है इसके डोट्रील का जो है कुछ जो ब्रांच है इसके अलावा जहें रेचीडॉट क्याफसूल भी आजाता है जिसके अदर रेशे को ड्रील आपको मिल जाएगा अगर इसके डोज की बात करें तो इडल्ट ब्यक्ति में जहें 100 मिली ग्राम से लेकर 300 मिली ग्राम जो है दिन में 3 बार दीया जाता है अगली दावा की बात करें तो है डाइ टेवलेट जहें दो बार दिया जाता है जरुरत पढ़ने पर दिन में तीन बार भिडिया जाता है घली जो दावा है वह हैं टो टेबलेट जिसके और मिल जाएगा 250 मिल जाएगा इसका पोपलर ब्राइंट ऐसके अगर इसके डोज की बात करें तो देखें ये 250 मिली ग्राम की टेबलेट आता है तो दिन में एक एक टेबलेट तीन बार दिया जा सकता है जरुरत पढ़ने पर दिन में दो दो टेबलेट भी तीन बार दिया जा सकता है दो से तीन बार दिया जाता है अगली जो डाइरिया की दबा है हो हैं metronidazole जिसकी अगर branch की बात करें तो ph may report करें और भासा नींडाण से लेकर 800 मिलले ग्राम दीनमर याजाता है अगर अगली डायरिया की टावा के बात करें तो है शी प्रोफ पीड नाम से टेबलेट मिल जाएंगा तरहां होwiąz अगर इसके Steinhardt riedयकती में एक एक टेबलेट दिन वें दो ओर दिया जाताय से डाएरिया के प्राव्लम ठीक हो जाती है इसके सांथ यह लुघ आमाइड की टेबलेट भी दिया जा सकता है अब बात करें अगली जो दवा और टी नीडा जोल की कम्बिनेशन की दवा यह दोनों जो है कम्बिनेशन फॉर्म में आता है जिसके अंदर सिप्रोफ लॉक्स असीन और टी नीडा जोल मिल जाएगा इसके पॉपलर ब्रांच की बात करें तो है सिप्लोक्स टेबलेट सिप्लोक्स टीजर टेबलेट और की कंबिनेशन की दवा जिसके पॉपलर ब्रांट की बात करे हो है सिप्लोक्स ओजेड टेबलेट जोकसन ओजेड टेबलेट और सिफ्रान ओजेड टेबलेट इस यह जो है कुछ पॉपलर ब्रांट से जिसके अंदर सीप्रोफ लॉक्स असीन और और नीडा जोल आपको मिल ज करें तो दिन में दो टाइम एक टेबलेट लिया जाता है खाना खाने के बाद अगली जो धवा है होँ है नर्फ लॉक्सा सीन या नर्फ लॉक्सा सीन के साथ जह है तीनीडा जुल इसमें अगर पॉपलर ब्रांश की बात करें तो नर्फ लॉक्स दो सो मिली घ्रम और 400 mg की tablet आता है तो nerflogs tablet, nerflogs tz tablet, nerflog cam tablet, alflogs tablet ये कुछ popular branch है जिसके अदर आपको nerflogs मिल जाएगा और साथ में tinnida jol भी मिल जाएगा इसके डोज की बात करें तो दिन में दो बार दिया जाता है और ये दवाईया सिर्फ डाइरिया में ही नहीं काम आता है और भी अलग-अलग तरह की बीमारियों में दिया जता है यूटी आई की प्राबलम में या आतों से रिलेटेड कोई प्राबलम हो उसमें भी दिया जता है skin related कोई problem हो उसमें भी दिया जता है तो ये अलग-अलग दबाई है जो अलग-अलग बिमारियों में भी दिया जता है लेकिन इसमें सिर्फ मैं बता रहा हूँ कि ये डाइरिया में सबसे ज़्यादा भी यूज किया जाने वाला दबा है अगली जो दबा है वो है ओफलोकसासीन ये आपको 100 mg, 200 mg और 400 mg की अलग-अलग इस्टेंट में भी मिल जाएगा अगर इसके popular branch की बात करें तो ओफलोकस टेबलेट, जो नोसीन टेबलेट, जन फलोकस टेबलेट, ओफलो मैक टेबलेट, ओफलो केम टेबलेट ये कुछ popular ब्रांच है अगर इसके डोज की बात करें तो एक टेबलेट दिन में दो बार खाना खाने के बात दिया जाता है अगली जो डाइरिया की दवा है वो है ओफलोकसासीन और ओर नीडा जोल की combination की दवा जो की आपकी अगर popular ब्रांच की बात करें तो ये आपको O2 टेबलेट नाम से मिल जाएगा जैनफलोकस ओजेड नाम से टेबलेट मिल जाएगा कुछ की यह ज hourly टिया जाता है और अगली जो दाव Two士 इंजेक्शं ला ऑग जा सबी लांते के एक नर्ण ब्याता में आगे जाता है इसके लहां तो 80 mg आई एम या आई भी जो है दो टाइम दिया जाता है 80 mg जो है दो एमपूल में होता है पर एमल 40 mg होता है तो एक एमपूल सुबा में एक एमपूल साम में दिया जा सकता है एक से दो टाइम दिया जा सकता है इसे मन स्पेशियों में भी दिया जा सकता है अगली जो दवा वह है वह भी injection form में है जो कि है अमीका सीन आपको अमीका सीन नाम से ही मिल जाएगा या मीका सीन नाम से अमीका स्टार नाम से injection मिल जाएगा जो कि कुछ popular प्रांच से इसके डोज की बात करें तो 5 mg पर केजी के अनुसार जो है दिया जाता है 2-3 बार इसे भी नसों में या मान स्पेशियों में दिया जा सकता है एडल्ट में जो है 500 mg की injection जो है दिन में दो बार IM या IV दिया जा सकता है और किसी-किसी ब्यक्ति में जो है डाइरिया की प्राब्लम बहुत ज्यादा पतले दस्त के साथ होता है बहुत पतला दस्त होता है पानी जैसा तो उन ब्यक्तियों में जो है डाइरिया की प्राब्लम के करण जो है डी हाइड्रेशन की प्राब्लम हो जाता है बार बार दस्त होने के करण बोडी में जो है डी हाइड्रेशन की प्राब्लम हो जाता है कम जोरी जैसा फील होने लगता है थकान जैसा होने लगता है तो उस इस्तिति में ब्यक एक दिन में प्रोबायोटिक क्याता है जो कि आपको डेरो लेक नाम से आपको दोस्तो यह था कुछ नहीं लगबग क्तो ही सब हैं दोक्टर द्वारा अलग अलग अस्थितियों दोस्काइब किया जहेए अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा भी नॉलेज मिला हूँ तो लाइक कर दीजिएगा चैनल पर पहली बारे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा